नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे कई बड़ी अपडेट के बारे में, ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर जारी ऑर्डर को लेकर। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से परीक्षा का कार्यक्रम घोषित हुआ है। इसके अलावा नई एल टी भर्ती के विज्ञापन और साथ ही एल टी भर्ती को लेकर बात करेंगे। साथ ही सतानवे हज़ार वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको जानकारी पूरी मिले और वीडियो को लाइक कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर, जिसकी बात कोई भी अधिकारी, कोई भी आप सभी के सामने करता हुआ दिखाई नहीं दे रहा होगा और ना ही कहीं से आपको जानकारी मिल रही होगी। उसकी वजह यह है कि किसी के पास ऐडेड जूनियर को लेकर ऑथेंटिक जानकारी नहीं है, लेकिन मेरे माध्यम से जो भी ऑथेंटिक होता है आप सभी के बीच दिया जाता है। भले इस भर्ती का प्रोसेस आगे नहीं बढ़ रहा है, लेकिन इसके अंदर कई ऐसे मामले लगे हुए हैं, चाहे वो 50% का मामला लगा हो या फिर इसके अलावा आप सभी जानते हैं कि डबल गोले काले करने को लेकर मामला लगा हो या फिर इसके अलावा और भी कई मामले। उसी के क्रम में ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर ऑर्डर जारी कर दिया गया है। मैंने दो वीडियोस के माध्यम से आपको जानकारी दी थी। पहले जिस दिन सुनवाई होने वाली थी, सुबह मैंने आप सभी को बताया कि सुनवाई के अंदर क्या हुआ। अब मैं आप सभी को ऑर्डर के माध्यम से दिखा भी देता हूँ, क्योंकि मुझसे कई अभ्यर्थियों ने पूछा भी था कि सर ऐडेड जूनियर को लेकर ऑर्डर तो कोई जारी हुआ नहीं है। तो आप सभी यहाँ से भी देख सकते हैं कि ऑर्डर को लेकर जानकारी आप सभी के सामने आ जाती है। यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगा कि ओएमआर शीट को लेकर जो कि गलत तरीके से यहाँ से फिल कर दी गई थी, उसके बारे में जवाब मांगा गया था पीएनपी से। उसी को लेकर यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारी देखने के लिए मिल जाती है कि फिलहाल इस मामले को लेकर जो ओएमआर के अंदर गलती देखने के लिए मिली थी अभ्यर्थियों की तरफ से, इस मुद्दे के लिए यहाँ पर रिजॉइंडर एफिडेविट डाउन मतलब दाखिल करने के लिए समय दिया गया जो कि एक हफ्ते का है। उसके बाद में इस मामले को लेकर तीन हफ्ते का समय दिया गया है जो कि काउंटर का है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा काउंटर एफिडेविट दाखिल किया जाएगा जो कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के माध्यम से होगा। फिर जो पेटिशनर्स होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है उनके माध्यम से एजेंडा दाखिल किया जाएगा और उसके बाद में इसकी अगली सुनवाई होगी। अगली सुनवाई कब होगी उसके बारे में जानकारी आप सभी के सामने लिखी हुई है कि यहाँ पर लगभग चार हफ्ते का समय दिया गया है और चार हफ्ते के बाद ज़्यादा संभावना है कि या तो ये मार्च के अंत में सुनवाई हो जाए या फिर अप्रैल के स्टार्टिंग में, उससे पहले नहीं होगी। फिलहाल अगली जो तारीख लगा दी गई है वो 31 मार्च के बाद की है। संभावना ज़्यादा है कि लास्ट में या फिर अप्रैल में होने की संभावना है। ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर ऑर्डर जारी कर दिया गया है। यहाँ पर बहस की गई कि भाई दो गोले जो काले हुए उनको लेकर राहत दे दी जाए और भी तमाम चीज़ें, लेकिन पीएनपी के माध्यम से कोई भी अभी ऐसा जवाब दाखिल नहीं हुआ जिसको लेकर हाईकोर्ट अपने किसी अंतिम निर्णय तक पहुंचे। इसी वजह से उनकी तरफ से काउंटर रिजॉइंडर एफिडेविट मांग लिए गए हैं। ये बात हो जाती है ऐडेड जूनियर को लेकर। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से परीक्षा के कार्यक्रम के बारे में। UPPSC की तरफ से एक परीक्षा का कार्यक्रम यहाँ से घोषित कर दिया गया है, जिसको आप सभी चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से भी चेक कर सकते हैं।
नोटिफिकेशन की तारीख आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगी। 5 मार्च 2022 को जारी नोटिफिकेशन के अंदर जानकारी दी जाती है कि 31 एक 2022 को इस परीक्षा को संपन्न करवाया जाना था 28 तारीख से लेकर 2022 के बीच में, लेकिन बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया था। लेकिन अब आयोग की तरफ से फैसला लिया गया है कि इस परीक्षा का दोबारा से आयोजन किया जाएगा। उसी को लेकर यहाँ से पूरा कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। जो भी संबंधित अभ्यर्थी हैं परीक्षा के अंदर बैठने वाले, उन सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी के पास तारीखों का कहीं ना कहीं पूरा का पूरा जो कच्चा चिट्ठा है वो देखने के लिए मिल जाएगा। 23, 24, 25 और 27 तारीख को आपकी परीक्षाएं करवाई जाएंगी, जिसके अंदर आपका पूरा का पूरा कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे आप सभी के सामने पूरे पेपर के बारे में लिखा हुआ है, जिससे कि आपको कंफ्यूजन बिल्कुल ना हो। ये बात हो जाती है UPPSC की तरफ से जारी परीक्षा के कार्यक्रम को लेकर। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि नई LT GRADE शिक्षक भर्ती का इंतजार काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी कर रहे हैं। जब जब नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से मुलाकात की जाती है कि भाई नई LT GRADE शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा, तो उनके माध्यम से बताया जाता है कि यहाँ पर शैक्षिक योग्यता को लेकर जो विवाद है वो लटका हुआ है और जब तक ये विवाद क्लियर नहीं हो जाता तब तक मामला आगे नहीं बढ़ रहा है। हाल ही में जब मुलाकात हुई थी तो उनकी तरफ से बताया गया था कि प्रदेश के अंदर जब नई सरकार का गठन हो जाएगा उसके बाद कहीं ना कहीं सरकार से अनुमति मांगी जाएगी और सरकार अनुमति दे देती है तो नई LT GRADE शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है। लेकिन इसी बीच एक बड़ा पेच आप सभी को और देखने के लिए मिलता है, जो कि संबंधित है पुरानी LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि पुरानी LT GRADE शिक्षक भर्ती के अंदर भी समकक्ष योग्यता, मतलब कि समकक्ष योग्यता इक्विवेलेंट आप सभी कह सकते हैं, उसी को लेकर यहाँ से एक बार फिर से मामला हाईकोर्ट में गया हुआ है। और वहाँ पे अभ्यर्थियों के माध्यम से ऐसे अभ्यर्थी जिनके यहाँ पे कहीं ना कहीं संस्कृत नहीं है इंटर के अंदर, या फिर अगर बात की जाए कला को लेकर जो मामला है, इस प्रकार के अभ्यर्थियों के माध्यम से याचिका हाईकोर्ट में दाखिल की गई है, जिसको लेकर कल परसों सुनवाई होनी थी लेकिन सुनवाई नहीं हो सकी। फिलहाल हाईकोर्ट की तरफ से जारी ऑर्डर को अगर देखा जाए तो हाईकोर्ट की तरफ से इस मामले को लेकर जो अगली तारीख लगा दी गई है वो आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगी। 22 मार्च 2022, मतलब कि LT GRADE की पुरानी शिक्षक भर्ती के अंदर जो समकक्ष योग्यता का विवाद है उसका निस्तारण करने के लिए अगले 22 मार्च को फैसला देखने के लिए मिलेगा। और उसी दिन अधिवक्ताओं के माध्यम से इस मुद्दे को भी रखा जाएगा कि LT GRADE शिक्षक भर्ती को 4 साल से ज़्यादा का समय हो चुका है, अभी तक भर्ती पूरी नहीं हुई है, अभ्यर्थी लगातार समकक्ष योग्यता को लेकर भटक रहे हैं, कोर्ट की तरफ से जल्दी से जल्दी इस मुद्दे को लेकर ऑर्डर दिया जाए। तो इस मुद्दे को लेकर जो अगली तारीख लगा दी गई है वो 22 मार्च को देखने के लिए मिलेगी और ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा नई भर्ती के लिए भी, क्योंकि समकक्ष योग्यता का विवाद तो नई भर्ती में भी है और पुरानी भर्ती में भी था।
आयोग अभी तक कंफ्यूज है। अगर ऐसे में हाईकोर्ट कोई आदेश दे देती है तो नई भर्ती के लिए भी रास्ता आसान हो सकता है। बाकी नई भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा इसको लेकर आप सभी जानते हैं कि चुनावी आचार संहिता खत्म हो जाने के बाद आयोग के माध्यम से सरकार को एक बार फिर से इसको लेकर रिमाइंडर भेजा जाएगा और उनके माध्यम से जो भी जवाब आता है उसके बाद भर्ती शुरू हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश की सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड शिक्षक भर्ती आपको देखने के लिए मिलती है, जिसको लेकर अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय तक संघर्ष करते रहे, चाहे वो चुनाव के बीच का समय हो या फिर चुनाव से पहले का समय। चुनाव से पहले अभ्यर्थी के ऊपर तमाम लाठीचार्ज हुए, लेकिन कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों ने हार नहीं मानी। एक बार फिर से आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, तमाम रैलियों के अंदर छात्रों की तरफ से सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती का मुद्दा उठाया भी गया और तमाम राजनेताओं के माध्यम से सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर घोषणाएं भी की गई। अब भर्ती कौन देगा कौन नहीं, ये विवाद का विषय है, राजनीति का विषय है, क्योंकि मैं इस मुद्दे पर ज़्यादा नहीं बोलता हूँ। जो भी सरकार रोजगार को लेकर बात करती है उसकी जानकारी देने का मेरा काम है, चाहे वो कोई भी सरकार हो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे बीजेपी की रैली के अंदर अभ्यर्थी नहीं पहुंचे, वहाँ पर भी गए थे, लेकिन उनकी तरफ से आश्वासन नहीं मिले, उनकी तरफ से मंच से घोषणाएं देखने के लिए नहीं मिली। लेकिन यहाँ पर सपा सरकार की तरफ से बार बार घोषणा की गई तो अभ्यर्थी वहाँ पर रैलियों के अंदर पहुँचते हुए दिखाई दिए। आज की तारीख में जब अंतिम दिन देखने के लिए मिला तो अभ्यर्थी सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर पहुंचे हुए थे और लगातार इस मुद्दे को हाईलाइट करने का प्रयास भी किया गया, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं सतानवे हज़ार, सतानवे हज़ार, सतानवे हज़ार। भले ही आप चुनाव आप सभी के सामने खत्म होने वाले हैं, नतीजे आने वाले हैं, लेकिन अभ्यर्थियों ने हार नहीं मानी है। सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर पूरा प्रयास किया गया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि सरकार की तरफ से कौन सी सरकार बनती है और कौन सी भर्ती निकाली जाती है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है छः हज़ार आठ सौ को लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 6800 की नियुक्ति को लेकर सरकार की तरफ से एक नई चयन सूची जारी की गई थी। उसके बाद मामला न्यायालय में चला गया। न्यायालय की तरफ से कहा गया कि भाई 6800 के ऊपर आप दो पदों की, मतलब एक पद के सापेक्ष दो को नौकरी कैसे दे सकते हैं और क्या आप दो, दो लोगों को वेतन भी देंगे, और भी तमाम ऐसे सवाल जवाब किए गए। तो इन्हीं मुद्दों को लेकर हाईकोर्ट के अंदर जब सुनवाई हो रही थी तो हाईकोर्ट ने तो अगली तारीख लगा दी, लेकिन अभ्यर्थियों के माध्यम से एक और याचिका दाखिल की गई जिनका कहना था कि जो छः हज़ार आठ सौ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर चयनित हैं उनके वेतन को रोक दिया जाए, क्योंकि यहाँ पे उनका कहना है कि सरकार की तरफ से कंसीडर किया गया है कि जो 6800 अभ्यर्थी पहले से चयनित हुए गलत तरीके से, वो यहाँ पे इनवैलिड हैं, उनके वेतन को रोकते हुए अभी उनकी जो कार्रवाई उनको बंद कर दिया जाए। तो हाईकोर्ट की तरफ से जारी आदेश के अनुसार उनका कहना है कि फिलहाल सरकार की तरफ से 6800 को लेकर जो भी दबाव जवाब दाखिल किए जा रहे हैं या फिर कोर्ट की तरफ से जो भी फैसला लिया जा रहा है, जब तक कोई अंतिम फैसला नहीं आ जाता तब तक इसको आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। मतलब उनहत्तर हज़ार के चयनित अभ्यर्थियों को लेकर वेतन रोके जाने की मांग को लेकर याचिका दाखिल की गई थी।
जो कि लगभग 6800 के समथिंग थे, लेकिन हाईकोर्ट की तरफ से अभी उसको खारिज कर दिया गया है और पुराने मैटर को सुनने को लेकर या फिर उसको फाइनल करने के बाद कोई अंतिम फैसला सुनाए जाने की जानकारी दी गई है। मतलब ये है कि जब तक 6800 पे हाईकोर्ट की तरफ से कोई फैसला नहीं दे दिया जाता उससे पहले कुछ भी नहीं होगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।